देखिए, सामान्यतः हमारी प्लेटलेट्स की संख्या डेढ़ से साढ़े चार लाख होती है, लेकिन जब भी किसी को dengue या फिर टाइफाइड हो जाता है तो उसकी प्लेटलेट्स की संख्या कम हो जाना स्टार्ट हो जाती है। तो जब भी किसी को dengue हो जाता है तो उसकी जो डेथ होती है वो dengue से नहीं होती है, उसकी डेथ का मुख्य कारण होता है प्लेटलेट्स का काफ़ी कम हो जाना। और प्लेटलेट्स को बढ़ाने के लिए ऐसी कोई मेडिसिन भी नहीं आती है, इसे हम नेचुरल तरीके से बढ़ा सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम आपको एक डाइट प्लान बताने वाले हैं, यदि आप इसे फॉलो कर लेते हैं तो आपकी प्लेटलेट्स की संख्या बहुत ही जल्दी बढ़ जाती है। इस डाइट प्लान को बहुत सारे लोगों द्वारा इस्तेमाल किया गया है, उन्हें इससे काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जैसे कि आप उठते हैं, यानी कि आपका जो वेकअप टाइम है वो साढ़े पाँच बजे यहाँ पे हमने दिया हुआ है। आपका जिस समय भी होता है, छः बजे, सात बजे, आठ बजे, आपको उठते ही एक से दो ग्लास ल्यूक वार्म वाटर पीना है, यानी कि आपको हल्का गर्म पानी पीना है। आप पानी पीने के आधा घंटे बाद यहाँ पे हमने पांच चीज़ें दी हुई हैं। इन पांच चीज़ों में से जो आपको मिल जाता है आपको वो सभी चीज़ें ले लेनी है। ये सभी आपको खाली पेट ही लेना है। नंबर वन, चार से पाँच बादाम जो कि आपको रात को भिगो कर रखने हैं और सुबह आपको खा लेने हैं। इसके अलावा एलोवेरा जूस, तो आपको 20 एम एल एलोवेरा जूस एक कप पानी में मिलाकर पीना है। एक से दो फिग, जिन्हें कि हम आम भाषा में अंजीर भी बोल देते हैं, इन्हें भी आपको रात को भिगो कर रखना है और सुबह खा लेना है। पपाया लीफ जूस, यदि आपको पपाया की पत्ती मिल जाती है, यानी कि पपीते की पत्ती मिल जाती है, तो आपको इसका एक से दो चम्मच जूस पी लेना है। और लास्ट है यहाँ पर कंज्यूम टू टू थ्री आंवला, आपको दो या तीन आंवला खा लेने हैं। तो आपको इनमें से जो भी चीज़ें मिल जाती है आप उन सभी को ले सकते हैं, लेकिन आपको इनमें से कोशिश करना है कि आपको पपीते की पत्ती का इस्तेमाल ज़रूर करना है, क्योंकि ये हमारी प्लेटलेट्स को काफ़ी जल्दी बढ़ा देती है। अब बात करते हैं यहाँ पर ब्रेकफास्ट की। देखिए, ब्रेकफास्ट के लिए यहाँ पे हमने आपको पांच ऑप्शन दिए हुए हैं, आप इनमें से कोई भी एक ले सकते हैं। नंबर वन है यहाँ पर वन बाउल ऑफ पोहा या फिर upma. Number two, one vegetable sandwich जो कि ब्राउन ब्रेड या फिर होल व्हीट ब्रेड का होना चाहिए। टू बॉइल्ड एग जिसमें कि आपको केवल उसका वाइट पार्ट ही लेना है। वन टू टू चपाती विद सब्जी और दाल या फिर मूंग दाल खिचड़ी। तो आपको जो भी इनमें से सही लगता है आप उसे ले सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर है मिडिल मील जो कि आप ग्यारह या बारह बजे के बीच में कर सकते हैं। इसमें आपको fruits, herbal tea, green tea या फिर अनार का जूस जो कि पचास एम एल कम से कम होना चाहिए, आपको कंज्यूम करना है। अब बात करते हैं हम लंच की या फिर दोपहर के खाने की, जो कि आपको एक से दो बजे के बीच में करना है। और आपको खाना खाने से पहले कम से कम एक बाउल सलाद लेना है। और खाने में आप एक से दो रोटी, चावल, दाल या सब्जी के साथ या फिर मूंग दाल की खिचड़ी ले सकते हैं। अब यहाँ पे हम बात करते हैं इवनिंग मील, यानी कि शाम के समय आप क्या ले सकते हैं। तो आप लगभग पाँच बजे इनमें से कुछ भी ले सकते हैं, जैसे कि fruit, soup, herbal tea, salad, sabudana kheer या फिर ग्रीन टी। तो आप इनमें से कोई भी एक चीज़ ले सकते हैं। अब बात करते हैं हम इवनिंग मील, यानी कि शाम के समय आप क्या ले सकते हैं। तो शाम को लगभग आप पाँच बजे इनमें से कोई भी एक चीज़ ले सकते हैं, जैसे कि fruit, soup, herbal tea, salad, sabudana kheer या फिर ग्रीन टी।
अब हम बात करते हैं डिनर या फिर रात के खाने की, जो कि लगभग आपको आठ बजे करना होता है। इसमें आप एक से दो रोटी, दाल या सब्जी के साथ, या फिर मूंग दाल की खिचड़ी, या फिर साबूदाना की खिचड़ी, तो इनमें से जो भी आपको सही लगता है वो ले सकते हैं। तो इसके लिए आप बीट रूट यानी कि चुकंदर का जूस, कैरेट गाजर का जूस, पम्पकिन जूस या फिर ग्रीन कोकोनट जूस, इनमें से कोई भी जूस ले सकते हैं या फिर आप इन सबको भी ले सकते हैं। साथ में हम यह भी जान लेते हैं कि आपको कौन से फ्रूट्स लेने हैं और कौन से फ्रूट्स नहीं लेने हैं। पहले हम बात करते हैं आप कौन से फ्रूट्स ले सकते हैं। आप apple, banana, peach, pear, mango, papaya, kiwi, plum, ये सभी फ्रूट्स ले सकते हैं। इसके अलावा watermelon, musk melon, custard apple, chikoo, pineapple, figs, इन सभी को भी आप ले सकते हैं। आपको कौन से फ्रूट्स नहीं लेने हैं? आपको सिट्रस फ्रूट्स जैसे कि orange, lemons, dark grapes and plum, इन सभी को नहीं लेना है। इसके अलावा आपको लाल मिर्च, हरी मिर्च, लौंग और excess use of table salt यानी कि आपको ज़्यादा सफ़ेद नमक का इस्तेमाल भी नहीं करना है। अब यहाँ पे आपके लिए कुछ स्पेशल फूड्स हैं जिन्हें लेके आप अपने प्लेटलेट्स की संख्या को बहुत ही जल्दी बढ़ा सकते हैं। Number one, carrot and beetroot juice, ये हमारे प्लेटलेट्स की संख्या को बढ़ाने के लिए काफ़ी इफेक्टिव माना जाता है। तो आपको कोशिश करना है कम से कम पचास एम एल जूस डेली दिन में दो बार लेना है। इसके साथ आप पम्पकिन जूस भी ले सकते हैं क्योंकि कद्दू का जूस भी हमारे प्लेटलेट्स को काफ़ी जल्दी बढ़ा देता है। और इसके साथ में आपको चार से पाँच पपीते की पत्ती को दो कप पानी में लेकर बॉयल करना है, उसे ठंडा करना है और छानकर दिन में दो बार पीना है। इसके साथ में आप अनार का जूस भी डेली पी सकते हैं और चुकंदर को आप सलाद के रूप में खाने के साथ में भी खा सकते हैं। और आपको कोशिश करना है रोज़ सुबह सुबह तीन से चार आंवला खाना है क्योंकि ये भी हमारे प्लेटलेट्स को बढ़ाने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो यहाँ पे जो हमने डाइट बताई है, यदि आप इसे अच्छे से फॉलो कर लेते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी जो प्लेटलेट्स हैं वो एक ही दो दिन में काफ़ी बढ़ जाएंगी। तो ये डाइट प्लान काफ़ी अच्छा है, आप इसे फॉलो कर सकते हैं। Thank you very much.